संसद के शीतकालीन सत्र से पहले केंद्र सरकार ने आज सर्वदलीय बैठक बुलाई। इस बैठक में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी, टीएमसी सांसद डेरेक ओब्रायन समेत कई वरिष्ठ नेता मौजूद रहे। सरकार का प्रतिनिधित्व रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और राज्यसभा में सदन के नेता पीयूष गोयल ने किया। इस बैठक में दोनों सदनों को सुचारू रूप से चलाने को लेकर चर्चा की गई। इसके अलावा विपक्षी नेताओं ने केंद्र सरकार के सामने कई मांगे उठाई। कांग्रेस अध्यक्ष खड़गे एक दिन चुनाव आयोग की उन्होंने चुनाव आयोग की नियुक्ति को लेकर सवाल उठाया। इसके साथ ही कांग्रेस ने ईडब्ल्यूएस का मसला भी उठाया। वहीं टीएमसी ने बेरोजगारी के मुद्दे पर संसद में चर्चा की मांग की है।
हिंदुस्तान में आज जो माहौल पैदा हुए हैं, जहाँ जुडिशियरी के साथ सरकार की टकराव, बेजा इस्तेमाल किया जा रहे हैं, सारे सरकारी जो प्रतिष्ठान है बेजा इस्तेमाल किए जा रहे हैं, और ये सब चीज आपकी जानकारी में है। हम ये भी मुद्दा उठाना चाहते हैं कि चाइनीज बॉर्डर में, इंडो चाइना बॉर्डर में स्थिति क्या है। सरकार इसमें सदन के अंदर एक चर्चा कराएँ, बहस कराना जरूरी है, क्योंकि ये एक मुद्दा जो है हमें इसके बारे में सही ढंग से जानकारी नहीं दिया जाते हैं।
चेयरमैन से अनुमति से हम किसी मुद्दे पर क्यों ना हो हम चर्चा करने के लिए तैयार हैं। कुछ सुझाव उन तरफ से, उन लोगों के तरफ से, opposition तरफ से आए हुए हैं, हमने नोट किया है। बीएसी में हम चर्चा करेंगे। चर्चा करके जिस मुद्दे पर, जिस विषय पर स्पीकर साहब और चेयरमैन साहब अनुमति देंगे उसके ऊपर चर्चा होगा और बहुत डिटेल में ढाई घंटे से ज़्यादा हमारा चर्चा हुआ है और out of 47 party 31 parties have participated.